नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण कुमार शुक्ला PVRstudy पर आपका स्वागत करता हूं। Class 9th की NCERT आज हम देखेंगे Exercise1.6 Chapter 1 की। Chapter 1 की Exercise1.6 जो कि संख्या पद्धति है, ठीक है। तो 1.6 स्टार्ट करने से पहले हमें कुछ कॉन्सेप्ट सीखना होगा। जैसे 1.6 में आपको घात और घातांक है, पावर जिसे कहते हैं, क्या है घात, घातांक मतलब पावर। जैसे अगर लिखा है 5 की पावर 2 या 5 की घाते 2, तो घात पर जो अंक होता है उसी को क्या कहते हैं, घातांक, ठीक है, पावर। अब जैसे 2 की पावर 3, एन की पावर एम, 5 की पावर 9, कुछ भी लिख देंगे, नीचे एक नंबर, उस नंबर के ऊपर जो नंबर है यही क्या है, घातांक है, ठीक है। नीचे वाले नंबर के ऊपर नंबर लिखा रहेगा, यही क्या है, घातांक है, पावर है, ठीक है। तो ये है बेसिक। अब इसमें घातांक का जैसे हमने देखा था कि करड़ी का जोड़ घटाव गुणा भाग, वैसे हम घातांक का भी कुछ नियम होते हैं जिसको हम वन बाय वन आकर देख लेते हैं। तो जैसे पहला है घातांक में आएगा, जैसे मान लीजिए 2 की पावर 3 है इंटू 5 की पावर 3 है, ठीक है, 2 की पावर 3 इंटू 5 की पावर 3। या फिर पहले इसको एक सूत्र से समझते हैं, जैसे a की पावर m इंटू ए की पावर n है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए इसको आधार कहेंगे, जैसे ये 5 की घात 2 है, इसको आधार कहेंगे, आधार, और ये घातांक है, घातांक। ऐसे ही अगर a की पावर m लिखा है तो a को क्या कहेंगे, आधार कहेंगे, आधार, m को क्या कहेंगे, घातांक, ठीक है। तो ये चीज समझ में आ गई। नीचे वाले नंबर को आधार कहेंगे, ऊपर वाले नंबर को घातांक कहेंगे, ठीक है। तो अब यहां पर देखिए a की पावर m इंटू ए की पावर n, आधार क्या है, दोनों में a a, यानी आधार समान है। जब आधार समान रहेंगी और इनके ऊपर घात कुछ भी लगी हो तो ये हो जाता है इक्वल टू ए की घात m प्लस एन, ठीक है, ए की घात m प्लस एन। अब जैसे यहाँ पर इसको आधार सेम कर लेते हैं, घात कुछ भी होगी, जैसे मान लेते हैं ये इसका उल्टा हो, 3 की पावर 2 इंटू 3 की पावर 5, तो ये आंसर इसका क्या आएगा, क्या आएगा इसका आंसर। जैसे घात को यहाँ पे ये पहला फार्मूला है, मल्टीप्लाई करना है आधार को, घात कुछ भी हो तो 3 की पावर 2 इंटू 3 की पावर 5, तो थ्री की पावर क्या हो जाएगी, घातें जुड़ जाएंगी, m प्लस एन हो जाएगा, यानी थ्री प्लस टू यानी फाइव, टू प्लस फाइव हो जाएगा और क्या आ जाएगा, थ्री की पावर सेवन। ठीक है, ये है घातांक का पहला नियम। पहला नियम क्या कहता है, यदि आधार समान हो, घातें कुछ भी हो, उनको अगर गुणा करेंगे तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं। ठीक है, और देख लेते हैं उदाहरण। जैसे मान लीजिए फाइव की पावर सेवन इंटू फाइव की पावर नाइन, क्या आ जाएगा, फाइव की पावर घातें जुड़ जाएंगी, गुणा है, गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, नौ सात सोलह, पाँच की घात सोलह हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से पहला नियम हो गया। आइए देखते हैं दूसरा। दूसरा क्या है, अगर a की पावर m, a की पावर m है और फिर इन सब पे, इस पे भी घात, इस पे भी घात n है, a की पावर m की पावर n है, a की घात m की घात n है, तो ये हो जाता है a की घात m गुणे n। ठीक है, यहाँ पर गुणा मत करना, इन दोनों का गुणा हो रहा है तो यहाँ पर भी m गुणे n कर दो। गुणा होता है तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, जब पावर के ऊपर पावर रहती है तो क्या होता है, पावर का गुणा हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ क्या आ जाएगा, a की पावर m। इसको एग्जाम्पल से कैसे समझेंगे, जैसे मान लीजिए यही एग्जाम्पल हो, फाइव की पावर सेवन इंटू फाइव की पावर नाइन, तो ये क्या हो जाएगा, फाइव की पावर नौ सते तिरसठ, फाइव की पावर पाँच की घातें तिरसठ हो जाएगी ये, ना कि नौ सात सोलह होगा। ठीक है, तो ये आ गया दूसरा नियम। आइए देख लेते हैं एक आध एग्जाम्पल और। जैसे कुछ भी हो, मान लीजिए x की घात n है इंटू x की घात y है, कुछ भी हो, x की घात n इंटू x की घात y, बस ध्यान इतना रखना है कि आधार समान होना चाहिए। जब आधार समान रहेगा तभी घातों पर ये मेथड अप्लाई होगा, ये नियम अप्लाई होगा। तो ये है घात आधार समान है तो x x, x की power n y, n y का क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा n धन y। अगर यही चीज़ यहाँ इस रूप में होती, x की पावर n की पावर y, x की पावर n की पावर y, तो ये क्या हो जाता है, x की पावर n इंटू वाई, यानी x की पावर n y। ठीक है, मतलब कहने का मतलब कुछ भी हो, अगर पावर के ऊपर पावर है तो गुणा हो जाएगा, अगर इन दोनों का गुणा हो रहा है तो पावर जुड़ जाएगी। ठीक है, आइए देखते हैं तीसरा नियम क्या कहता है। तो तीसरे में क्या है कि इसमें जैसे यहाँ पर जुड़ा गुणा हुआ, ऐसे ही क्या होगा, भाग होगी। जैसे a की पावर m अपान a की पावर n है, तो ये क्या होगा, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ए की power m divided by a की पावर एन, चाहे ये लिखा हो चाहे ये, बराबर क्या हो जाएगा, ए की पावर जो ऊपर है m माइनस एन। जब भाग होगा तो घातें घट जाएंगी, जब गुणा होगा तो घातें जुड़ जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर भाग हो रहा है, भाग में क्या होगा, घातें घट जाएंगी, और घटेगा कौन, जो बड़ा रहेगा उसी में से घटा देंगे। यहाँ यम बड़ा रहेगा तो यम में से एन घटा देंगे, ठीक है। तो अब इस पे कोई उदाहरण देखेंगे, एग्जाम्पल, जैसे फाइव की पावर नाइन डिवाइडेड बाई फाइव की पावर सेवन, तो ये क्या हो जाएगा, फाइव की पावर नाइन माइनस सेवन यानी फाइव की पावर टू, ठीक है। अगर आ गया थ्री की power twenty seven divided by three की पावर नाइन, क्या हो जाएगा, थ्री की पावर ट्वेंटी सेवन में से नाइन घट जाएगा, कितना आएगा, एटीन, तो ये थ्री की पावर एटीन हो गई, ठीक है। तो इस तरह से ये तीसरा नियम है। आइए देख लेते हैं चौथा नियम। चौथा नियम क्या कहता है कि अगर कोई नंबर ए की पावर m इंटू बी की पावर m, इस पे भी पावर समान है, इस पे भी पावर समान है, आधार कुछ भी हो, ठीक है। अभी तक आधार सबका समान था, लेकिन अगर यहाँ पर चौथा नियम क्या है, अगर आधार कुछ भी हो लेकिन अगर घात समान है तो दोनों आधार पे एक ही घात लिख सकते हैं, ए इंटू बी की पावर एम। सही बात है, लिख ही सकते हैं, क्योंकि क्या इस पे भी एम घात है, इस पे भी एम घात है, तो दोनों पे एम घात लगा दिए, बात बराबर हो गई। तो, तो ये क्या हो गया, एग्जाम्पल से देखेंगे। मान लीजिए लिखा है सेवन की घात दो गुणे नाइन की घात दो, seven square into nine square, seven की पावर टू नाइन की पावर टू, कुछ भी बोल सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, सेवन इंटू नाइन की पावर टू, ठीक है। ऐसे ही अगर लिखा हो एक्स की पावर वाई इंटू वाई की पावर एक्स, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, एक्स वाई की पावर एक्स वाई, ठीक है। ऐसे ही फाइव इंटू सेवन, फाइव के ऊपर थ्री घात लगा दो, इस पर भी थ्री घात लगा दो, क्या हो जाएगा, फाइव इंटू सेवन, पाँच सत्ते पैंतीस की घात नाइन, थ्री थ्री क्या हो जाएगा, हो जाएगा। इस पे भी तीन घात, इस पे भी तीन घात, तो यहाँ पर तीन ही घात रहेगी। ये नहीं कि गुणा हो रहा है तो यहाँ भी घातें जुड़ जाएंगी, घातें वहाँ जुड़ेंगी जहाँ पर ये आधार फाइव और सेवन ना होकर के फाइव फाइव होगा, जैसे यहाँ था फाइव और फाइव, ठीक है, फाइव सेवन नाइन, तो यहाँ आधार समान रहेगा तो घातें जुड़ जाएंगी। अब अगर एक बार में चारों को देखें तो आइए देखते हैं कैसे होगा लिख करके।
देखिए इस तरह से ये चारों फार्मूले हैं, इसको आपको बिल्कुल दिमाग में हमेशा रखना है। कैसे, ए की पावर m इंटू, जब इंटू रहेगा बीच में तो घातें जुड़ जाएंगी, जब घात के ऊपर घात रहेगी तो घात का गुणा हो जाएगा, यहाँ पर मल्टीप्लाई का चिन्ह छिपा हुआ है। जब भाग रहेगा, घात में घात का भाग रहेगा तो माइनस हो जाएगा, और जब घात दोनों पे समान रहेगी तो घात दोनों पर समान लग जाएगी, एक ही घात लग जाएगी। यहाँ पर आधार अलग है, बाकी हर जगह आधार सेम है, ठीक है। अब इसके अलावा एक कॉन्सेप्ट्स और है जो आपको सीखना है। जैसे अगर हमने लिख दिया वन अपान एक्स की पावर ए, ठीक है, तो अगर इसको ऊपर ले जाएंगे तो एक्स की पावर माइनस ए हो जाएगा, ठीक है। या फिर जैसे हम कह दें वन अपान एम की पावर एन, तो ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, एम की पावर माइनस एन। अगर हमने कह दिया वन अपान फाइव की पावर सेवनटीन, तो ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, फाइव की पावर माइनस सेवनटीन। अच्छा, ये कैसे माइनस हो जाता है, इसके लिए अगर हमने देखे तो भाग वाला अगर फार्मूला इसमें लगा कर देखें तो भाई देखिए हम कहते हैं, चलिए देख लेते हैं, वन अपान फिफ्टी सेवन है, ठीक है, वन अपान फाइव की पावर सेवनटीन है। तो अब जब ये घात ऊपर जाएगी, हम इस पे भी वन पे भी घात सेवनटीन लगा सकते हैं, ठीक है। तो अगर ये घात ऊपर जाएगी तो इसमें ये घात वन में से माइनस हो जाता है सेवन जीरो में से। इस पे हम देखिए अगर यहाँ पर एक है, मान लीजिए, चलो इसको देखते हैं, वन अपान फाइव की पावर सेवनटीन है। पहले आपको ये जानना होगा कि एक चीज़ और इसमें जोड़ देते हैं, ये कॉन्सेप्ट ही है, आपको जानना चाहिए। अगर ए की पावर, मान लीजिए कोई नंबर ए है, ए की पावर ज़ीरो है, तो इसका मान एक हो जाता है। अगर ये चीज़ आप जानते हैं तो बेहद आसानी समझ। अब वन को हम क्या लिख सकते हैं, ए की पावर ज़ीरो। अगर या फिर कहें हम किसी भी नंबर की पावर अगर ज़ीरो है, जैसे हमने कह दिया फाइव की पावर ज़ीरो है, तो इसका मान क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। किसी भी नंबर की पावर जब ज़ीरो हो जाती है तो उसका मान वन हो जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ हम वन को क्या लिख सकते हैं, अगर हम वन को लिख दें फाइव की पावर ज़ीरो तो कोई फ़र्क पड़ने वाला है नहीं, और सेवन फाइव की पावर सेवनटीन। अब हम इस नियम को अप्लाई कर सकते हैं, क्यों, इसका भी आधार ए, इसका भी आधार ए, इसका आधार आधार दोनों का समान हो गया। अब हम कह सकते हैं फाइव की पावर, अब जब हम एम माइनस एन लगाएंगे, ए की पावर जीरो माइनस सेवनटीन, तो क्या क्या आ जाएगा, फाइव पावर माइनस सेवनटीन, इस तरह से आ जाता है, ठीक है। वन अपान फाइव की पावर सेवनटीन कैसे आया, इस तरह से आया, यहाँ से लेकर के वन अपान सेवनटीन था, इसको चेंज किए फाइव, वन को चेंज किए किसमें, फाइव पावर जीरो बना दिए, और ये five power seventeen, five power zero क्या हो गया, फार्मूला लगाए कौन सा, थर्ड वाला, ए की पावर एम बटे ए की power n equal to A की power m minus n, m minus n कर दिए जीरो, तो ये माइनस सेवेंटीन आ गया। हम इसको एग्जाम में या क्वेश्चन करते वक्त हम इसको डायरेक्ट लिखेंगे, five power one upon five power seventeen को डायरेक्ट क्या लिखेंगे, फाइव पावर माइनस सेवनटीन। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा। ये कहाँ से आता है हमने आपको पूरा बता दिया, ये यहाँ से आता है। तो आइए अब चलते हैं एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं, Exercise1.6। अब आप इतना अगर जान गए हैं कॉन्सेप्ट तो आपको क्वेश्चन करने में जरा सी भी कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपको वीडियो कैसी अच्छी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर आप इसको डेमो के तौर पर देख रहे हैं तो PVRstudy ऐप को डाउनलोड कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। Question number one, question number one क्या कह रहा है देखिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है, चौंसठ की घात एक बटे दो। आपको यहाँ पर एक चीज़ हम और बता दें कि अगर किसी के ऊपर ए है, ए के ऊपर वन अपान घात टू लगी है तो इसका मतलब होता है रूट ए। ठीक है, मतलब ए का घनमूल है ये। अगर कोई चीज़ ए की पावर वन अपान थ्री लिखी है, इसका मतलब ये ए का घनमूल है, ये वर्गमूल है, ये घनमूल है। यहाँ पर दो लिखा होना चाहिए लेकिन कि नहीं लिखा रहता है, अंडरस्टूड रहता है। रूट ए का मतलब ए का वर्गमूल, और ए के ऊपर अगर ऐसे यहाँ पर थ्री लिखा है तो इसका मतलब घनमूल। अगर ए का लिख दिया यहाँ पर फोर तो ए का मतलब ये चतुर्थ मूल। अगर ए अंदर में चार बार रहेगा, A into A into A into A, तब ये एक बार बाहर आएगा ए। ठीक है, तो चलिए ये तो जानकारी थी। आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं कैसे होगा। देखिए चौंसठ है, चौंसठ को हम क्या लिख सकते हैं, चौंसठ को हम क्या लिख सकते हैं, किसी की पावर में लिख दो, दो की पावर में लिख दो, दो दूना चार दूना आठ दूनी सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ, यानी टू की पावर क्या लिख सकते हैं सिक्स। टू की पावर सिक्स को वन अपान पावर सिक्स। अब यहाँ पर फार्मूला कौन सा लगेगा, फार्मूला कौन सा लगेगा यहाँ पर बताएंगे, because ए की पावर एम की पावर एन इक्वल होता है ए की पावर एम इंटू एन, इसी फार्मूले से इसको सॉल्व करेंगे। तब यहाँ पर क्वेश्चन पे आएंगे, टू की पावर सिक्स, सिक्स की पावर वन बाई टू है तो यहाँ पर घात का गुणा हो जाएगा वन बाई टू, और जब टू को six into one by two करेंगे तो ये क्या हो जाएगा एक भाई one into one upon six into one upon two है, जिसको क्या लिख सकते हैं, six upon two, two three जा सिक्स, थ्री आ जाएगा। तो ऐसे ही यहाँ पर क्या होगा, टू की पावर टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू की पावर थ्री आंसर हो गया। चाहे टू की पावर थ्री आंसर लिख दें या फिर क्या लिख सकते हैं, दो दूना चार दूना आठ भी आंसर लिख सकते हैं। आपको जिस रूप में आंसर देना हो दे दीजिए, बुक में जिस रूप में हो देख लीजिए, उसी रूप में आंसर दे दीजिए, दोनों सही होगा। ठीक है, ये हो गया आंसर। तो देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है। सेकंड क्वेश्चन है कि थर्टी टू की power one by five, thirty two को भी पावर में कैसे चेंज करेंगे। थर्टी टू देखेंगे कि सबसे छोटा नंबर जिसकी पावर ये बन सके, तो टू की पावर में आता है टू, दो दूना चार दूना आठ दूनी सोलह दूना बत्तीस, कितनी बार आया, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, पाँच बार। तो ये क्या हो जाएगा, टू की पावर फाइव की पावर वन बाई फाइव। इसमें भी फार्मूला यहीं बगल में लिख देंगे जिससे नंबर अच्छा मिले। बिकॉज क्या होता है, ए की पावर एम की पावर एन क्या होता है, ए की पावर एम इंटू एन, ऐसे लिख के फिर नीचे लिखेंगे। ठीक है, फिर नीचे सॉल्व करेंगे टू की power five into one upon five. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, टू की पावर फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, टू की पावर वन, और किसी की पावर वन होती है तो वो नंबर क्या होता है, एक बार, यानी टू ही हो जाएगा। इसका आंसर क्या आ गया, टू। ठीक है, तो इस तरह से इसको फार्मूला ऐसे लिख देंगे और ये सॉल्व हो गया। फाइव वन जा five, five upon five, five one five one आ गया। ठीक है, तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, आप खुद से ट्राई करिए। एक सौ पच्चीस की घात एक बटे तीन है। ठीक है, देखिए इस, इस क्वेश्चन को ट्राई करिए आप खुद, अगर नहीं आएगा तो हम तो बताएंगे ही। वीडियो पॉज करिए और क्वेश्चन को खुद से लगाइए, नहीं आएगा तो हम तो यहाँ पर सारे क्वेश्चन करवाने वाले हैं, एक भी क्वेश्चन आपका हम छोड़ेंगे नहीं। चलिए देखिए, पाँच एक सौ पच्चीस को किस किसके घात के रूप में लिख सकते हैं, पाँच के, पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, कितना लिख सकते हैं, पाँच की घात तीन। एक सौ पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, पाँच की घात तीन, फिर पावर वन बाई थ्री है तो वन बाई थ्री लिख दिए। ठीक है, अब अगर इसको सॉल्व कर लेते हैं, five into three into one upon three. ठीक है, तो ये थ्री से थ्री कैंसिल हो गया और आंसर क्या आ गया, फाइव की पावर वन। फाइव की पावर वन क्या होता है, फाइव ही होता है, तो आंसर क्या आ गया, फाइव आंसर। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर एक का तीन पार्ट था, तीनों पार्ट सॉल्व हो गया। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू का पहला पार्ट। इसमें भी वही है, ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है, आइए देखते हैं क्या ज्ञात करना है भाई। नाइन की पावर थ्री बाई टू है, यानी नौ की घात तीन बटे दो है। नौ को हम क्या लिख सकते हैं, नौ को हम लिख सकते हैं तीन की घात तीन, तीन त्रिका नौ, और तीन की घात तीन के ऊपर घात तीन बटे दो लगी है, कोई बात नहीं है। हम फिर फार्मूले, किस फार्मूले से हम लिखते जाएंगे, फार्मूला जरूर बताएंगे कौन सा लगा रहे हैं, कौन सा लगा रहे हैं। ए की पावर एम की power n equal to A की पावर एम इंटू एन, यही तो लगा रहे हैं, इंटू है ये, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री की power three into three by two, ठीक है। तो इक्वल क्या हो गया, थ्री की पावर तीन त्रिका नौ बटे दो, थ्री की power nine upon two. Answer देखिए क्या, देखिए यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, कैसे कि थ्री की पावर टू बार होगा, ये टू है, ये टू है ना, थ्री थ्री जा नाइन, तीन त्रिका नौ, तो घात तीन है, ठीक है, घात तीन नहीं घात दो है, तो घात दो इंटू थ्री अपान टू हो जाएगा। तो ये टू से टू कैंसिल और क्या आ जाएगा, थ्री की घात टू से टू कैंसिल हो गया, थ्री, यानी थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, तो आंसर क्या आ गया आपका, सत्ताईस आंसर हो गया, ठीक है। तो थोड़ी थोड़ी मिस्टेक अगर नहीं देखेंगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं क्या है। दूसरे में बत्तीस की घात दो बटे पाँच, बत्तीस लिखा है, बत्तीस पे घात दो बटे पाँच लिखा है, तो बत्तीस को हम क्या लिख सकते हैं, किसकी घात के रूप में, दो की घात के रूप में। कैसे लिखेंगे, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, कितनी बार आया, पाँच बार, तो दो की घात पाँच लिख सकते हैं, की घात दो बटे पाँच हो जाएगी। फार्मूला कौन सा लगेगा, वही वाला। बार बार हम लिख नहीं रहे हैं लेकिन आपको बार बार लिखना पड़ेगा। ए की पावर एम की पावर एन इक्वल टू ए की पावर एम इंटू एन, ये आपको बार बार लिखना पड़ेगा। हर क्वेश्चन में आप लिखेंगे तभी नंबर अच्छा मिलेगा। दो की घात पाँच की इंटू दो बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये अगर नहीं सॉल्व करना आ रहा है कि ये कैसे कैंसिल हो जा रहा है, तो आप PVRstudy zero level में जरूर देखिए, वहाँ पर आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है भिन्न को कैसे जोड़ घटाव गुणा भाग करेंगे। तो ये फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा। अब यहाँ पर हम आपको ये नहीं बताएंगे कि ये भिन्न कैसे सॉल्व करें, क्योंकि आप नाइन्थ क्लास में हैं। अगर बेसिक आपका कमज़ोर है तो आपको वेलकम PVRstudy के जीरो लेवल math को ज़रूर देखें। तो दो दूना चार हो गया और चार आपका आंसर हो गया, ठीक है।
math नहीं आती तो आप PVRstudy से जुड़कर math एकदम अच्छे से सीख सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको जीरो लेवल math फ्री में चलती है, आप PVRstudy ऐप और पीवीआर चैनल पे जाकर देख सकते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा, ठीक है। तीसरे में क्या है, सिक्सटीन की पावर थ्री बाई फोर, यानी सोलह की घात तीन बटे चार। हम पूरा हिंदी में इसलिए भी बोलते हैं। तो सोलह को हम किसकी घात के रूप में लिख सकते हैं, मान लीजिए दो की घात दो दूना चार दूना आठ दूनी सोलह, दो की घात चार की घात तीन बटे चार, तीन बटे चार, ठीक है। तो अब इसमें भी वही फार्मूला लगाएंगे हम, अब की लिख नहीं रहे हैं, आपको लिख लेना है, लेकिन दो की घात चार गुणे तीन बटे चार करेंगे, फोर से फोर कैंसिल, क्या आ जाएगा, दो की घात तीन इक्वल टू दो दूना चार दूना आठ, आंसर क्या आ गया, आठ आपका आंसर हो गया, ठीक है। आइए देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन हो गया। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक सौ पच्चीस की घात माइनस वन अपान थ्री। अब देखिए यहाँ पर माइनस है, माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ता, हम सेम उसी तरह करेंगे। एक सौ पच्चीस को किसकी घात के रूप में लिख सकते हैं, पाँच, पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पाँच की घात तीन लिख सकते हैं, एक सौ पच्चीस को पाँच की घात तीन लिख सकते हैं, और माइनस वन अपान थ्री घात ऊपर है, क्या आ जाएगा, फाइव घात तीन इंटू वन अपान थ्री, ठीक है। थ्री से थ्री ये माइनस रहेगा, थ्री से थ्री कैंसिल, फाइव की पावर माइनस वन, ठीक है। और माइनस वन की पावर का मतलब है, माइनस कैसे रहता है, अगर माइनस ऊपर आ जाता है वो आके नीचे, यानी वन अपान फाइव की पावर वन, वन लिखा नहीं जाता, वन अपान फाइव है, ठीक है। हमने बताया अगर नीचे घात इस पे एक लगी है, एक लिखा नहीं जाता है, अगर यही घात ऊपर जाएगी तो माइनस वन हो जाएगा, तो ये अगर माइनस वन है तो नीचे आके प्लस में हो जाएगा। अब वही चीज़ अगर घात ऊपर हमने आपको बताया था कैसे कि अगर देखिए यहाँ पर थोड़ा कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, हमने आपको क्या बताया था कि अगर ये देखिए वन अपान फाइव की पावर सेवनटीन, यही तो बताया था, लिखा है तो ये आकर फाइव पावर माइनस सेवनटीन हो जाता है। तो अगर ये फाइव पावर माइनस सेवनटीन लिखा है तो ये वन अपान फाइव पावर सेवनटीन भी हो सकता है, ठीक है। जैसे अगर लिखा है एक्स की पावर माइनस ए तो ये हो जाएगा वन अपान एक्स की पावर ए, नीचे आके प्लस हो जाएगा और नीचे प्लस रहेगा तो ऊपर जाके माइनस हो जाएगा। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, इसको आपको समझना है। तो ये फाइव पावर माइनस वन क्या हो गया, वन अपान फाइव, ठीक है। आइए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, इसके आगे कैसे क-, करना है, सॉल्व करना है, ठीक है।
देखिए ये है क्वेश्चन नंबर थ्री। क्या करना है, सरल कीजिए। कह रहा है सरल कीजिए, मतलब इसको सरल करना है, ये कठिन है, इसको सरल करना, ठीक है। दो की घात दो बटे तीन, बीच में बिंदी रखी है जिसका मतलब होता है इंटू, इंटू मतलब गुणा, दो, दो की घात दो बटे तीन गुणे दो की घात एक बटे पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखिए आधार दोनों का क्या है, समान है। हमने आपको एक सूत्र बताया था, कौन बताएगा, कमेंट करके जरूर बताइए कौन सा सूत्र लगेगा यहाँ पे। ए की पावर m इंटू ए की पावर n क्या हो जाता है, ए की पावर m गुणे एन, यही तो होता है और यही लगेगा भी यहाँ पे। तो ये देखिए ए यहाँ पे क्या है, दो है, दो की घात क्या हो जाएगी, दो बटे तीन गुणे एक बटे पाँच, ठीक है। दो की घात दो बटे तीन गुणे एक बटे पाँच, तो इक्वल दो की घात भिन्न का गुणा आपको जान पता ही है, अंश अंश का गुणा हर हर का गुणा, दो की घात दो बटे पाँच, दो कम दो, दो बचे तीन बचे पंद्रह, तो ये क्या हो गया, दो की घात दो बटे पंद्रह आपका आंसर हो गया। दोस्तों अगर आप ये आंसर बुक में चेक कर रहे हैं तो उसको सही कर लीजिए, वहाँ पर थर्टीन अपान फिफ्टीन लिखा, ठीक है, जो कि गलत है। ये इसका आंसर टू अपान फिफ्टीन आएगा, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन क्या है देखते हैं। बुक में आपके पीछे आंसर दिया थर्टीन अपान फिफ्टीन, जो कि गलत है, वो टू की पावर टू अपान फिफ्टीन होगा, थर्टीन अपान फिफ्टीन नहीं होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं दूसरा, वन अपान थ्री की पावर थ्री पूरे का पावर सेवन, ठीक है, कोई बात नहीं है, हम इसको करते हैं। सबसे पहले हम अंदर में लगाएंगे क्या, जैसे लिखा है कि वन अपान थ्री की पावर थ्री की पावर सेवन, तो कोई बात नहीं है, हम इस थ्री की पावर थ्री को पहले ऊपर ले जाएंगे, ठीक है। कहाँ ले जाएंगे, पहले ऊपर ले जाएंगे, क्या हो जाएगा, थ्री की पावर माइनस थ्री, सॉरी थ्री की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। और इसकी पावर सेवन, थ्री की पावर माइनस थ्री फिर उसकी पावर सेवन, तो क्या होगा, इक्वल थ्री की पावर माइनस थ्री, साफ साफ लिखते हैं, इंटू सेवन, फिर क्या हो जाएगा, अब यहाँ पर क्या, यहाँ पर लगा ऊपर से नीचे वाला, अब यहाँ पर एम ए की पावर एम इंटू एन वाला लगेगा, तो थ्री की पावर माइनस थ्री इंटू सेवन हो जाएगा, और क्या आ जाएगा, थ्री की पावर सात थ्री का माइनस ट्वेंटी वन, ये आपका हो जाएगा आंसर, थ्री की पावर माइनस ट्वेंटी वन आपका आंसर होगा।
चलिए देखिए ये है क्वेश्चन नंबर तीसरा और इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर इलेवन की power one upon two, eleven की पावर वन अपान फोर, तो यहाँ पर फार्मूला कौन सा लगेगा, वही कौन सा, ए की पावर m अपान ए की power n equal to A की पावर m माइनस एन, यही तो लगेगा। अपान में है तो आधार समान है दोनों का, इलेवन इलेवन और घात ये है, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इलेवन ए की पावर एम माइनस एन, यानी इलेवन की power one by two minus one by four, और वन बाई टू और वन बाई फोर को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, इलेवन की पावर, अब इसको दो तरीके हैं सॉल्व करने के, हम आपको बता रहे हैं कौन सा तरीका, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। फोर को मल्टीप्लाई करेंगे किसमें, फोर को वन में और टू को वन में, तो फोर वन जा क्या हो जाएगा, फोर अपान फोर टू जा एट और माइनस टू वन जा टू अपान फोर टू जा एट, ठीक है, दोनों का हर बराबर हो गया। इसको हम आसानी से अगर आता है तो जल्दी भी कर सकते हैं। इलेवन की पावर फोर माइनस टू क्या हो जाएगा, टू और अपान एट, यानी ग्यारह की घात दो बटे आठ को दो एक कम दो, दो चौका आठ, ग्यारह की घात एक बटे चार भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, ग्यारह की घात एक बटे चार। इसको हम जल्दी से भी कर सकते हैं एलसीएम वाले मेथड से, वो इजी होता है, लेकिन आपको एलसीएम वाला मेथड पता नहीं, पता है कि नहीं। तो देखिए अगर एलसीएम लेंगे, नीचे आ गया फोर और टू टू जा फोर, टू से ऊपर गया टू और फोर वन जा फोर, टू माइनस वन और दो में से एक गया वन अपान फोर, सीधा वन अपान फोर आ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से भी कर सकते। तो आपका यहाँ पर आंसर क्या आ गया, इलेवन की power one upon four answer, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया इलेवन की पावर वन अपान फोर, ठीक है। माफ कीजिएगा ये तीसरा क्वेश्चन नहीं है लास्ट, अभी एक क्वेश्चन और है, तो एक क्वेश्चन और देख लेते हैं इसमें क्या। तो ये है आपका आंसर। और चौथा क्वेश्चन है सेवन की power one upon two into eight की पावर वन अपान टू, ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो कोई बात नहीं है, क्वेश्चन देखते हैं कैसे है। सेवन की पावर कुछ है और एट की पावर कुछ है, ठीक है। यहाँ पर आधार क्या है, समान नहीं है, और आधार समान नहीं था हमारे किस सूत्र में, एक ही में, लास्ट वाले में, चौथे वाले में, और चौथा ये भी है। तो ए की पावर m इंटू बी की पावर m क्या था, ए इंटू बी की पावर m, यही तो था। तो देख लेते हैं इसमें सेवन की power one by two into eight की पावर वन बाई टू, यही तो है। तो सेवन ए और बी का मल्टीप्लाई, सेवन और एट का मल्टीप्लाई और पावर वन बाई टू, आठ सते छप्पन छप्पन की घात क्या हो जाएगा, एक बटे दो। आंसर क्या आ गया अपना, फिफ्टी सिक्स की power one by two answer. ठीक है, ये है आपका लास्ट क्वेश्चन। वीडियो आपको कैसे लगी, आपको समझ में आया या नहीं आया, कहाँ पर नहीं आया, कमेंट करके ज़रूर बताइए। ठीक है, तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.